2.5 best laptop for online classes तो वह अगर आप college university में कहीं भी पड़ दो and वह अगर आपको online classes के लिए laptop चाइए luôn फ्लास वीडियो हैं गेमंग भी करने गेंग भीक्रने को softear यूज़ करना अगर आपका budget is 40,000 suli बाउत ख़े laptop बताऊंगा plus बात करते है number 5 की पैसा भी बताऊंगो जिसपर अगर आपने 4K ट्राइ करना है आप वो भी कर सकते हो तो स्टार करते है नम्बू 5 की बात करते हैं, नम्बू 5 पर यार मैंने रखा HP 14 को, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले इस के price range की बात करते हैं, आपको 41,000 के budget में HP 14 में इस specification के साथ देखने को मिलता है, आपको i3 देखने को मिलेगा, 10th generation के साथ या 11th generation के साथ, अगर आप 11th generation के पास जल्दी transfer हो जाता है, इस comparison के साथ है, 8GB RAM देखने को मिलेगी, जिसको आप upgrade कर सकते हो, 16GB तक ठीक है, प्लस आपको integrated graphic card मिल जाए, ठीक है, तो इसको number 5 पर रखने का सिर्फ एक reason देखने को मिलता है, कि आपको integrated graphic card देखने को मिलता है, और कोई भी reason नहीं है, इसको number 5 पर जाना ही जाना है, अगर आपने video acting करने है, जा अगर आपने gaming करने है, तो आपको integrated graphic card देखने को मिलता है, तो आपकी जो gaming है, वो experience अच्छा नहीं होगा, अगर आप 8GB के पास जाओगे, अगर आप 16GB RAM के अरजल जाते हो, तो आपका experience जो है, वो बहुत जाला सही हो जाते हो MI Notebook 4D को, अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले, यह laptop भी आपको 41,000 के बटर में देखने को मिल जाता है, laptop का design, build quality बहुत जाला सही है, प्लस भी अगर आपको as a student भी चाहिए, as a office work के लिए भी चाहिए, अगर आपने video acting भी करने है, अगर आपने gaming भी करने है, आप सभी के ल लेकिन उसका price आपको देखने को मिलेगा, 46,000 के बटर में, and इसमें आपको i5 10th generation के साथ मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाती है, प्लस आपको as a student भी देखने को मिल जाते हैं, अभी मैं आपको इसका minus point भी बता देता हूं, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, इसके minus point की बात करूं, आपक 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, जो कि सच में एक minus point आजाता है, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा है, तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखना, कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, वैसे इसकी display quality बहुत जादा सही है build quality, उसके साथ भी इसका trackpad, touchpad भी बहुत जादा सही है, long battery lap मिलती है, सबसे पहली, सबसे पहली बात आती है, कि आपको 10 hours का battery backup मिल जाता है, मैं जितने भी आपको laptop बता रहो ना, कि किसी laptop में भी आपको 10 hours का battery backup नहीं मिलता, जो कि सच में एक plus point आ जाता है, MI notebook 14 का, अभी इसको number 3 पर रखा, because अगर आपका budget 40,000 से भी कम है, अगर आप extra पे नहीं कर सकते, आपके लिए best deal हो सकता है, Lenovo IdeaPad Slim 3i Plus, अगर मैं इसके budget range की बात को, आपको 37,000 के budget में मिल जाता है, plus आपको इसके साथ Lenovo laptop bag भी देखने को मिल जाता है, मतलब अगर मैं उस laptop bag की price की बात आफको मैं आपको 50000 less देखने को मिल जागा, तो इस laptop का price होजएגा 3000 के budget में, 3000 के budget में आपको बंता características देखने को मिलेंगे, आपको i3 देखने को मिल का 10th generation के साथ भी मिल की अगर 11th generation के और जा सकते हो, अब देख लेना है, अगर आपको 10th generation मोँशन बहुत है, तो आपको वो laptop भी बहुत धगड़ा मिल जाता, कोई problem नहीं आती है 10th generation हो गया, 11th generation हो गया इतना इनका जो फर्क बगारा नहीं होता, ठीक है आप long time video यूज़ कर सकते हो इस laptop को as a student हो, as a office बर के लिए चाहिए अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना, अगर आप video अटिंग बगारा भी करना चाहते हो उसके बाद भी अगर आप normal setting पे gaming भी करना चाहते हो आप इस laptop पे कर सकते हो, प्लस आपको 8GB RAM देखने को मिल जागी 12GB तक आप upgrade कर सकते हो, प्लस आपको SSD देखने को मिल जागी अगर आपको 8GB बहुत है, अगर आपको video अटिंग करने है, जब गेमिंग करने है 12GB RAM, minimum रख लेना, बिकरस इसमें भी आपको integrated जो है, ग्राफिक कार देखने को मिलता है तो आगे बात करते है, number 2, number 2 की बात करूँ, number 2 पे जाए, मैंने रखिया Asus VivoBook Ultra 15 को, अगर इस laptop की बात करूँ, अगर आपको 41,000 के बदर में एक slim and stylish design भी चाहिए, अगर आपको gaming भी करने है, अगर आपको video editing भी चाहिए अगर आप कहीं पर लेकर जाते हो, कोई बंदा आपके laptop को देखता है, सच में कोई बंदा जज़ करेगा कि भई, laptop का price बहुत सही है एंड ये ऐसा बिलकुल भी नहीं ये look देता, कि ये 40,000 के बदर में आपको देखने को मिलगा, ठीक है आपको 2020 model देखने को मिलगा, आपको i3 11th generation के साथ मिलता है, 8GB RAM मिल जादा है, 16GB तक आप अपकरेड कर सकते हो, प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जादा है, प्लस आपको SISD देखने को मिलगी, मैंने आपको पहले बता दिया, slim and stylish design है, तीन गलज में देखने को मिलता है, ए चैश्ज में laptop का design है, जो color बगाना है, वो बहुत जादा look सही देते है, and specification के according देखा जाए, वो भी बहुत अपर आपको मिल जाता है, आपको i3 देखने को मिल जाता है, 11th generation के साथ, SHD देखने को मिल जाता है, 16GB तक आप RAM को upgrade कर सकते हो, and आपने करनी है, ऐसे नहीं कि आप आप extra pay कर सकते हो, आप इस laptop के और चले जाना, because आपको 45,000 के बदर में specification पूरे loaded मिल जाते है, आपको i5 10th generation के साथ मिल जाता है, 8 GB RAM मिल जाते हैं, जो कि आप upgrade कर सकते हो, 16 GB तक प्लस आपको SIT देखने को मिलेगी, ग्राफिक कार की बात करूँ, आपको 2 GB ग्राफिक कार देखने को मिल जाता है, तो इस पे तो आप normally gaming भी कर सकते हो, और आप video acting भी कर सकते हो, अगर आपने 4K भी try करना, आप कर सकते हो, बस आपने 16 GB RAM minimum रख लेनी है, 2 GB आपको ग्राफिक कार मिल जाता है, i5 के साथ आपको 10th generation के साथ देखने को मिल जाता है, पुरसाइसर भी बहुत अगड़ा है, RAM भी तगड़ी हो जाएकि, एंड आपको ग्राफिक कार भी 2 GB मिल जागा, तो बहुत आपने जैसे भी यूज़ करना है, आप कर सकते हो, तो अभी मैंने आपको सभी laptop के specification बता दिये, मैं आपको फिर से repeat कर देता हूँ, अगर आपका budget increase हो जाता, अगर आप 45,000 या 46,000 पे कर सकते हो, आपके लिए Acer Spire 5 या MI Notebook 14 best deal हो सकते हैं, इन दोनों में से जो भी आपको सही लगती है, आप उसके और जा सकते हो, अगर आपका budget 41,000 है, इस budget range में Asus जो है, वो बहुत ज़्यादा सही कर रहा है, आप Asus के laptop के और चल जाना, वो बहुत आपको specification तगड़े मिल जाते हैं, अगर मैं बात करूँ, अगर आपका budget 35,000 है, तो इस budget range में भई, आप जा सकते हो, लिनो वो IdeaPad Slim 3i किया हो, ठीक है, वो loaded मिल जाता है, इसा specification के according देखा जै, प्लस उसके साथ आपको bag मिल जाता है, अगर आप 5% या 10% off ले लेते हो, उसका price और भी कम हो जाएगा, जो कि आपके लिए ही benefit होने बाला है, तो यार अभी मैंने आपको वीडियो आइटिंग के लिए भी लैक्ताप बता दिया, गेमिंग के लिए भी बता दिया, अगर आप office work के लिए चाहिए, अगर आप store note हो, अगर आप animation करते हो, cartoon draw करते हो, कुछ भी करते हो, programming करते हो, अगर आप coding करते हो, आप सभी के लिए, जो मैंने laptop बता है, वो बैस deal हो सकते हैं, अब या आगे मिलते हैं, कोई नया topic वगरा लेकर आएंगे, आपके साथ share करेंगे, तो यार मेरी वीडियो, यही पर हो जाती है, खरतम, अगर आपको मेरी वेच्चों लगी, वीडियो को like करताना, comment करताना, share करताना, दोस्तों को बेदाना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदाना, उनको भी कहतना, चैनल को करते subscribe, वीडियो करते like, Instagram पे करे ले, follow link बगराया, आपको दिस्केप्शिन बॉक्स में देखने को में जागा स्केच आपको नहीं में में ते नाक्स्ट वीडियो में वीडियो साथ तेंक यू